शुक्रवार को विशाखा पत्तनम में इंडिन टीडट लीग का दूसरा खवाली पायर मुकाबला खेला गया महतपून मुकाबले में दिल्ली को हरा कर चेननई रेकॉड आजफी बाड़ाय पी एल के फाइनल में जगन बनाने में कैमाब रही मैच में अनुभवी चेनने का अनुखो उस वक्त फिर काम आया जब उनके सलामी बल्लेबाज पाफ डुपलेसिस और शेन वाट्सन ने शानदार बल्लेबाजी कर मैच को एक तरफा बना दिया दोनों ने पहले विकेट के लिए 81 रनू की साझेदारी की टूर्नमेंट में खरब भौ में रहे दोनों ही बल्लेबाजों ने दमदार वापसी करते हुए अपने अपनी अर्डशो तक लगाए हलाकि दिल्ली ने अगर पहले ही ओवर में एक बड़ी फूल नहीं की होती तो मैच का परिणाम कुछ और हो सकता था चेनने को पहले ही ओवर में बड़ा जटका लग सकता था लेकिन दिल्ली के खलाडियों की गल्ती की वज़ह से ऐसा नहीं हो सका दरसल बोल्ट के पहले ओवर की तीसरी गेन पर डूपलेसिस ने शौट खेला जो सीधा अक्षर पट्टेल के हाथों में गई इस दोरान वाट्सन और डूपलेसिस के बीच कुछ बलक पहमी हुई और दोनों एक ही छोड पर पहुँच गई उस वक्त दिल्ली के पास आसानी से पहला शिकार करने का मौका था जिसे उन्होंने गंबा दिया चेननाई की पारी के पहले ही ओवर में उस समय अजीब स्थिती बन गई जब दिल्ली के खिलारी अक्षर पट्टेल ने नौन स्ट्राइल करन पर गेन फेंकी जिसे कॉलिन मौन्रो ने पकरा लेकिन मौन्रो ने स्टम को हिट करने की बजाय गीन विकेट कीपर पंद की लेकिन पकर नहीं पाई और गेन बाउंडरी की तरफ एशांत्स शर्मा के पास चली गई इस दोरान चेननाई के पाफ डूप्लेसिस और शेन वाट्सन दोनों ही भाग कर एक ही तरफ पहुँच गए थी डूप्लेसिस और वाट्सन में से किसी एक को रन आउट करने का दिल इस ने अपने अपनी अर्दश तक जड़कर दिली से जीट छीनने में काम्याब रहे Z News की रपोर्ट